हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुराग और आशा करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जब आप आ, किसी भी ब्राउज़र में ओपन करते हैं वेबसाइट और विंडोज़ चाहे आपकी कोई सी भी हो, विंडोज़ सेवन हो, टेन हो या इलेवन हो, उसमें एक एरर आता है कई बार ब्राउज़र में that your connection is not private और your connection is not secure. That means कि आपका जो ब्राउज़र है वो आपको इन्फॉर्म कर रहा है कि जिस वेबसाइट को आप ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं वो वेबसाइट सिक्योर नहीं है। इसका दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि जैसे आप जो भी आप साइट खोलते हैं, जैसे आप ये देख रहे हैं ये एच टी टी पी एस को क्रॉस किया हुआ है। एच टी टी पी एस होता है secure website, secure hypertext transfer protocol. तो ये सिक्योर नहीं है, इसका मतलब ये H T T P website है और एच टी टी पी वेबसाइट जो होती है वो बिल्कुल ओपन वेबसाइट होती है, वो सिक्योर नहीं होती बिल्कुल भी। और अगर आप उसमें वेबसाइट ओपन करने की कोशिश करते हैं तो आपकी जो डिवाइस की जो आप जिससे आप ओपन कर रहे हैं फ़ोन या पीसी, वो और पर्सनल आपकी इंफॉर्मेशन जो होती है बिल्कुल ओपन होती है हैकर्स के लिए। तो वो आपका कभी भी सिस्टम की इंफॉर्मेशन स्टील करके, मतलब चुरा कर और आपका सिस्टम हैक कर सकते हैं जिस भी वेबसाइट, जिस भी कंप्यूटर या लैपटॉप पर या फ़ोन पर आप इसको ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो that means जो हमारा ब्राउज़र होता है वो आपको इन्फॉर्म कर रहा है कि आपका सिस्टम सिक्योर नहीं है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, अगर आप इस तरह से कोई आप इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो आपको सबसे पहले क्या करना होता है, आप इसका क्लियर डेटा कर दें एक तो, और उसके बाद इसमें सिक्योरिटी के अंदर ये एनहेंस्ड प्रोटेक्शन जो आपका ब्राउज़र होता है वो प्रोवाइड करता है आपको, ये आपको डिसेबल करना पड़ेगा। That means no protection करना पड़ेगा आपको, टर्न ऑफ करना पड़ेगा और ओपन डीएनएस करके आपको इसको ओपन डीएनएस करके आपको इसको ओपन करना पड़ेगा और इसको बंद करना पड़ेगा एक बार। रीस जैसे आप इसको बंद करेंगे एक बार तो इस तरह की प्रॉब्लम्स इसमें वेबसाइट में इसमें आती है कि आपका जो कनेक्शन जो है या वेबसाइट जो आप कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं वो सिक्योर नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए क्या होता है कि जो ब्राउज़र होता है वो चेक करता है कि आप जिस सर्वर पे वो वेबसाइट होस्ट है उसको आप कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं वो सिक्योर है या नहीं है, और उसका डिजिटल सर्टिफिकेट होता है वो इंश्योर करना चाहता है ब्राउज़र जो है इंश्योर करता है कि साइट जो है प्राइवेसी स्टैंडर्ड्स और सेफ प्रोटोकॉल को प्रोवाइड कर रही है या नहीं कर रही, और that means वो नहीं कर रही है, इसी वजह से आपको वो एरर मिल रहा है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि ब्राउज़र को जब वो सर्टिफिकेट नहीं मिल पाता तो वो इस तरह का एरर आ जाता है। जो सर्टिफिकेट होता है इसको बोलते हैं एसएसएल सर्टिफिकेट। तो ये सिक्योर सॉकेट लेयर होती है, ये आपको नहीं मिल पाता तो तब ये इस तरह की दिक्कत आती है। और आप इसको सेटिंग को इस तरह से अगर बंद कर देंगे तो ये अगर आप इस सेटिंग को इस तरह से बंद कर देंगे तो फिर ये ओपन हो जाएगी आपके लिए वेबसाइट। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आप इसको ओपन कर सकते हैं। लेकिन ये हालांकि वेबसाइट जो है ये गवर्नमेंट वेबसाइट है, लेकिन इसमें किसी भी तरह की सिक्योरिटी इम्प्लीमेंट नहीं की गई है, एच टी टी पी एस इसमें नहीं है। तो इस तरह की वेबसाइट्स को ओपन करना अपने कंप्यूटर पे आपके साथ कुछ गलत भी हो सकता है। तो दैट्स वाई आप थोड़ा सा सिक्योर रहें और आपको जो है ब्राउज़र जो है अपनी सिक्योरिटी को जब तक ऑफ नहीं करेगा आप इसको ओपन नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों हम इसका सॉल्यूशन मिल जाता है, पर ये हमारे लिए सेफ नहीं है इस तरह की वेबसाइट्स को अपने कंप्यूटर पे या फ़ोन पे ओपन करना। तो, तो दोस्तों इस तरह से आप इसको ओपन कर सकते हैं वेबसाइट को। जैसे ही आप इस वेबसाइट को बंद करते हैं तो प्लीज़ अपने जो आपका जो डिवाइस है उसमें इसकी प्राइवेसी और सेटिंग्स वो दोबारा से इम्प्लीमेंट ऑन कर दें एनहेंस्ड प्रोटेक्शन का। तो इस तरह से इसको कर देना चाहिए और ओपन डीएनएस की जगह गूगल पब्लिक डीएनएस कर देना चाहिए इसको, तो ये सेफ हो जाता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कमेंट एंड लाइक भी करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, बाय।